Vande Mataram students. Students, आज का हमारा सब्जेक्ट है EVS और EVS में आज हम चैप्टर नंबर फोर स्टार्ट करने वाले हैं। Chapter four sharing and caring. Sharing यानी होता है मिल बांटकर, केयरिंग यानी होता है देखभाल, केयरिंग यानी होता है देखभाल। तो आज हम इसमें क्या-क्या देखने वाले हैं वो हम देखते हैं। लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स यानी कि इस चैप्टर में आज हम क्या सीखने वाले हैं। Importance of sharing work at home, importance of sharing work at home, helping our family members. ये दो पॉइंट आज हम शेयरिंग एंड केयरिंग में समझने वाले हैं। बच्चों, हम हमारे फैमिली मेम्बर के साथ घर पे रहते हैं, यस, और हमारे फैमिली मेम्बर है वो हमें प्यार करते हैं, करते हैं ना। तो बच्चों, आज मैं इस चैप्टर में आपको वही समझाने वाली हूँ कि जो फैमिली मेम्बर है वो किस तरीके से अपने एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहते हैं और किस तरीके से एक दूसरे की केयर करते हैं। आज हम EVS में वो ही देखने वाले हैं। तो चलो बच्चों, स्टार्ट करती हूँ। सबसे पहले हम देखने वाले हैं importance of sharing work at home. सबसे पहले हम क्या देखने वाले हैं? Importance of sharing work at home, यानी कि हम किस तरीके से हमारे घर पे मिल बांटकर, मिलजुल कर एक दूसरे के साथ रहते हैं और किस तरीके से जो हमारा वर्क है यानी हमारा जो घर का काम है किस तरीके से एक दूसरे के साथ बांटते हैं वो अभी देखने वाले हैं। All, all the members of a family love each other. बच्चों, हम एक घर पे रहते हैं हमारे फैमिली मेम्बर के साथ, तो हम हमारे फैमिली मेम्बर्स को बहुत प्यार करते हैं, करते हैं ना। They share their work. जो फैमिली मेम्बर के सारे जो मेंबर्स होते हैं वो एक दूसरे, एक दूसरे, एक दूसरे के साथ रहते हैं और जो काम, हमारा जो काम है, वर्क है, वो एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, है ना। They care for each other, और वो एक दूसरे की देखभाल भी करते हैं। केयर यानी देखभाल करना, एक दूसरे की देखभाल भी करते हैं। हमारे मम्मी पापा हमारी कितनी देखभाल करते हैं, करते हैं ना।
The parents satisfy all the needs of their children. हमारे मम्मी पापा है वो हमारी सारी की सारी विशेस पूरी करते हैं। हमें जो भी चाहिए वो हमें देते हैं। हम जो हमारी जो सेटिस्फाई होती है यानी हमारी जो भी विश होती है वो पूरी करते हैं। हमें खिलौने चाहिए तो खिलौने भी हमें देते हैं, देते हैं ना। ओके, देखो ये पिक्चर में आपको क्या दिख रहा है? एक फैमिली देख रहे हैं और वो कितने खुश है। आप भी खुश हो ना अपने फैमिली के साथ? ओके, आगे देखते हैं कि क्या है। They look after their childrens. हमारे पेरेंट्स है वो हमारा ध्यान रखते हैं, है ना, हमारी केयर करते हैं, हमें प्यार करते हैं। Parents earn money for the family. हमारे जो पेरेंट्स हैं वो हमारी, हमारे लिए क्या घर पे पैसे कमाते हैं और वो पैसे की मदद से ही हमारी सारी वो विशेष पूरी कर पाते हैं। हमें घूमना हो या फिर कुछ भी नया कुछ खाना हो या फिर कोई भी खिलौने चाहिए वो तो पैसे से ही मिलेंगे और पैसे और पैसे काम करने से ही मिलते हैं। हमारे मम्मी पापा है वो काम करते हैं, हमारे लिए पैसे कमाते हैं, अर्न मनी यानी पैसे कमाते हैं, है ना। आगे देखते हैं कि क्या है, इसीलिए हमें पेज टर्न करना पड़ेगा। ओके, चलो देखते हैं। Helping our family members, helping our family members. अभी दूसरा पॉइंट करने वाले हैं हम, हेल्पिंग our family members यानी कि जो फैमिली मेंबर्स है वो किस तरीके से एक दूसरे की हेल्प करते हैं। Mother cook food for the family. हमारी मम्मी है हमारे लिए खाना बनाती है, है ना। Some mothers go to office as well. बहुत सारी ऐसी भी मम्मियाँ हैं जो घर का काम भी करती है और साथ में बाहर ऑफिस का भी काम करती है, है ना। यस, चलो अभी आगे करते हैं। यहाँ पर पिक्चर देखो, आपको दिख रहा है ना मदर का। Our parents help us in studies. They teach us good values too. अभी देखो हमारे जो पेरेंट्स हैं वो पेरेंट्स जो है वो हमें पढ़ाई में भी हेल्प करते हैं, आपकी भी हेल्प करते हैं ना। They teach us good values too. वो हमें क्या, हमें वैल्यूज सिखाते हैं। वैल्यूज यानी क्या होता है? वैल्यूज यानी होता है अच्छी सी सीख देते हैं, बड़ों का आदर करना सिखाते हैं, सिखाते हैं ना बच्चों। यस, ये सारी की सारी सीख हमें हमारे पेरेंट्स से मिलती है, हमारे मम्मी पापा या फिर हमारे कोई भी बड़े उससे मिलती है।
है ना? Now see next, they take care of us when we are sick. अगर हमें हम कभी भी बीमार हो तो हमें क्या, हमारे मम्मी पापा हमारी बहुत केयर करते हैं। तभी आप जब भी, भी बीमार होगे तो देखना आपके मम्मी पापा तुरंत ही आपको सबसे पहले डॉक्टर के पास ले जाते हैं, ले जाते हैं ना, क्योंकि वो हमारी बहुत केयर करते हैं, है ना? ओके, चलो अभी अगला पेज में देखते हैं कि क्या है। Okay, see here, parents are also our best friend. हमारे जो पेरेंट्स हैं वो हमारे सबसे पहले बेस्ट फ्रेंड होते हैं, क्योंकि वो हमें बेस्ट फ्रेंड की तरह ही रखते हैं। Parents love us and wish, wish us the best. हमारे जो पेरेंट्स हैं हमें बहुत प्यार करते हैं और हमें बहुत सारे विशेष देते हैं, आशीर्वाद देते हैं। We also love our parents. हम भी हमारे पेरेंट्स यानी मम्मी पापा को बहुत ही प्यार करते हैं। We should respect and obey them. हमें उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। क्या करनी चाहिए? रिस्पेक्ट करनी चाहिए और ओबे यानी आज्ञा का पालन करना चाहिए। जो भी वो बोले वो हमें करना चाहिए। We should respect and obey them. हमें उनकी आज्ञा का पालन करना चाहिए और उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, क्योंकि वो हमें अच्छा ज्ञान भी देते हैं, अच्छी सीख भी देते हैं, तो हमें उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, उसके आज्ञा का पालन करना चाहिए। A good child should help his, his, her family in following ways. अगर आप अच्छे बच्चे हो तो आप अच्छे बच्चे की तरह अपने फैमिली मेम्बर्स को हेल्प करोगे। किस तरीके से? यहाँ पर जो पिक्चर दिया गया है वो हम देखते हैं उस तरीके से, और नीचे लिखा हुआ भी है वो भी हम देखते हैं। By taking care of his her grandparents, यानी कि हमारे जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं, हमारे दादा दादी की हम बहुत अच्छी तरीके से देखभाल करेंगे। By keeping house neat and tidy, हमारा जो घर है वो हम साफ सुथरा रखने में पूरी पूरा का पूरा हेल्प करेंगे, है ना? आप भी करोगे ना? इस तरीके से हम कैसे बच्चे कहलाएंगे? गुड बच्चे कहलाएंगे, गुड चिल्ड्रन कहलाएंगे, है ना? तो बच्चों आज से आप भी अपने फैमिली मेम्बर्स की हेल्प करोगे। बच्चों ये तो आपने सुना ही है, sharing is caring. Okay okay, अभी हम अगला जो इसकी जो एक्सरसाइज है वो हम अगली वीडियो में देखेंगे।